Welcome back to my channel. आज का वीडियो फेसबुक यूजर्स के लिए बहुत ही स्पेशल होने वाला है। आप लोगों को पता होगा कि फेसबुक ने एक नई प्राइवेसी पॉलिसी लॉक लाई है और इसे आप सभी बॉयज़ गर्ल यूज कर रहे हैं। इस प्रोफाइल लॉक सेटिंग के आने से अभी अगर हम किसी का भी प्रोफाइल फ़ोटो देखना चाहते हैं तो प्रोफाइल लॉक बताता है और हम किसी भी लड़का लड़की का फ़ोटो नहीं देख पाते हैं। तो मैं इस वीडियो में बताऊंगा कि किस तरीके से आप लोग किसी का भी फेसबुक लॉक को अनलॉक कर सकते हैं और उनका सारा फोटो देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आपको सबसे पहले गूगल क्रोम ब्राउज़र ओपन करना है और वहाँ पे आपको फेसबुक टाइप करना है। तो चलिए फेसबुक टाइप करते हैं। फेसबुक टाइप करने के बाद इसे सर्च करना है। जैसे ही सर्च कीजिएगा आपके सामने एक नया पेज खुल जाएगा और आप लोग देख रहे हैं कि सबसे ऊपर में फेसबुक लिखा हुआ है, तो यहाँ पे हम लोग को क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने एक नया पेज खुलेगा और आप लोग को अपना जो भी है लॉगिन कर लीजिएगा। उसके बाद आप लोग का जो है फेसबुक का होम पेज खुल जाएगा और यहाँ पे आप लोग देख रहे हैं कि मेरा फेसबुक का होम पेज खुल गया है। तो आप लोग इस लाइन में देख रहे हैं कि यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन है जहाँ से हम लोग मैसेज करते हैं, जहाँ पे नोटिफिकेशन आता है, जहाँ से वीडियो देखते हैं, ऑप्शन फ्रेंड्स का भी है।
और एक है।
तो चलिए हम लोग वहाँ पे क्लिक करते हैं। जैसे ही फ्रेंड्स के ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा आपके सामने एक नया पेज खुल जाएगा और आप लोग यहाँ पे देख रहे हैं कि बहुत सारे फ्रेंड का ऑप्शन आ गया है। यहाँ से हम लोग इन लोग को ऐड कर सकते हैं, यानी फ्रेंड रिक्वेस्ट भेज सकते हैं। तो आप लोग को जिसका भी प्रोफाइल देखने का मन कर रहा है उस पर क्लिक कीजिएगा। तो चलिए मैं इस नाम पर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद आप लोग देख रहे हैं कि इसका प्रोफाइल ओपन हो गया है और साथ में आप लोग मोबाइल के सबसे नीचे स्क्रीन में देख रहे हैं कि यहाँ पर प्रोफाइल लॉक किया हुआ है। तो ऐसी स्थिति में हम जिनका भी फोटो देखना चाहते हैं नहीं देख पाएंगे। तो चलिए अब बताता हूँ कि क्या करना है। आप लोग इस वीडियो को last तक जरूर देखिएगा, तभी समझ आएगा। इसके लिए आप सबसे ऊपर में देख रहे हैं कि इसका प्रोफाइल का लिंक है, तो उसे क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक कीजिएगा आपका क्रोम ब्राउज़र ओपन हो जाएगा। अगर आपका क्रोम ब्राउज़र ओपन नहीं होता है तो आप अपने से क्रोम ब्राउज़र खोलिएगा और वहाँ पे जो अभी कॉपी किए जो भी लिंक उसको वहाँ पे पेस्ट कर देना है। तो चलिए मेरा यहाँ क्रोम ब्राउज़र अपने आप ओपन हो गया है। तो आप लोग देख रहे हैं कि सर्च बॉक्स के नीचे में एक फेसबुक का लिंक दिया हुआ है, तो उसे कॉपी करना है और कॉपी करने के बाद इसे पेस्ट कर देना है। इसके बाद आपको उस लिंक के सबसे आगे तरफ जाना है और वहाँ पे आपको दिख रहा है कि एच टी टी पी एस के बाद स्लैश के बाद एम लिखा हुआ है और एम के बाद डॉट है, उसके बाद फेसबुक लिखा हुआ है। तो हम लोग को एम के बाद जो है बेसिक लिखना है स्मॉल लेटर में। ध्यान रखिएगा कि एम के बाद ही लिखना है, डॉट से पहले लिखना है। फिर इसे सर्च करना है। तो आप देख रहे हैं कि प्रोफाइल अनलॉक हो गया है। अब आसानी से हम लोग इसका जो है प्रोफाइल फ़ोटो और कवर फ़ोटो को देख सकते हैं। आप इस फोटो को डाउनलोड करके आसानी से देख सकते हैं। इसके लिए आपको प्रोफाइल फ़ोटो या कवर फ़ोटो को जो भी है उसे क्लिक करके रखना है और उसके बाद डाउनलोड का ऑप्शन आएगा, तो फिर इसे डाउनलोड करके देख सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि यह वीडियो आप लोगों को बहुत अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा होगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ में बेल घंटी को प्रेस करके लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा। धन्यवाद।